नमस्कार, क्रांती ओरेसा में आपका स्वागत है। एक समय की बात है रामपुर गाउंग में बलदेव नाम का एक किसान रहता था। उसकी एक बेटी मीना थी जो बहुत सुन्दर और होशियार थी। बलदेव के खेत जमीनदार के पास गिरवी थे। बलदेव खेतों में मेहनत करके घर का गुजारा चलाता था। उसने तीन-चार महीने खेत में काम करके एक फसल उगाई थी। जो फसल अब पक कर तयार हो चुकी थी। बलदेव ने अपनी सारी फसल को बेचकर पैसे कमा लि देता था और तीसरा हिस्सा अपनी बेटी मीना की शादी के लिए अलग से रख देता था। फसल बिकने पर जमीनदार अपना ब्याज लेने बलदेव के घर पहुँच गया। वहाँ पर उसने मीना को देखा जो की बहुत सुन्दर थी। उसके बाद वह बलदेव से अपन ब्याज लेकर चला गया। कुछ दिनों में बलदेव अपनी अगली फसल उगाने में लग गया। तीन चार महीने की मेहनत के बाद फसल उग गई और कुछ दिनों के बाद उसकी कटाई होने वाली थी। लेकिन तभी बारिश शुरू हो गई और कुछ दिनों तक लगातार बारिश होती रही जिससे सारी फसल खराब हो गई इससे बलदेव और उसकी बेटी मीना बहुत दुखी हो गए कुछ दिनों के बाद जमीनदार अपना ब्याज लेने के लिए बलदेव के घर पर पहुँच गया बलदेव ने उसको बताया कि अपकी बार बारिश की वज़े से उसकी सारी फसल खराब हो गई समीनदार ने मीना की तरफ देखा और बलदेव से बोला यदि तुम अपनी बेटी की शादी मुझसे करा देते हो तो मैं तुम्हारा सारा करज माफ कर दूँगा इस पर बलदेव ने आपती जताई तो जमीनदार ने एक तरकीब बताई कि हम एक खेल खेलते हैं इसमें मैं एक काला और सफेद पत्थर मैं एक मटके के अंदर डाल दूँगा मीना को उसमें से बिना देखे एक पत्थर को निकलना है यदि वह काला पत्थर निकालेगी तो मीना को मुझसे शादी करनी होगी और मैं तुम्हारा सारा करज माफ कर दूँगा यदि वह सफेद पत्थर निकालेगी तो उसको मुझसे शादी नहीं करनी पड़ेगी और मैं तुम्हारा सारा करज माफ कर दूँगा बल्देव को जमीन दार का ब्याज भी देना था यदि वो उसकी बात नहीं मानता तो उसने खेल के लिए हा कर दी समीनदार बहुत धोखेबास था उसने जमीन से दोनों काले पत्थर लिये और मटके के अंदर डाल दिये मीना ने उसको दोनों काले पत्थर मटके के अंदर डालते हुए देख लिया मीना बहुत होशियार थी उसने कुछ देर सोचा फिर मटके के अंदर से एक पत्थर निकाला और गिरने का बहाना बना कर जमीन में गिर गई और उस पत्थर को बाकी सभी पत्थर में मिला दिया समीनदार और बलदेव सोचने लगे जो पत्थर मीना ने उठाया था वह कैसे पता चलेगा तो मीना बोली इसका पता हम मटके के अंदर के पत्थर से लगा सकते है मटके के अंदर पत्थर देखा तो उसका रंग काला था इसका मतलब मीना ने जो पत्थर उठाया और जो हाथ से गिर गया था उसका रंग सफेद था इस तरह मेना की होश्यारी से बलदेव का कर्ज भी माफ हो गया और मेना को जमीनदार से शादी भी नहीं करनी पड़ी